नमस्कार, मैं अर्चना जौहरी आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ उस कार्यक्रम में जिसका नाम है Sahitya Sarita. आज Sahitya Sarita में बहेगी काव्य सरिता और इसके लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन कवित्रियाँ। मैं आपका तारुफ कराऊं, हमारे बीच मौजूद हैं कवित्री और शायरा प्रज्ञा विकास जी। इनका गज़ल कहने का अपना एक अलग ही अंदाज है। हमारे साथ हैं कवित्री, लेखिका, व्यंग्यकार श्रीमती अलका अग्रवाल सेकतिया जी और हमारे साथ हैं कवित्री और अभिनेत्री श्रीमती रेखा बब्बल जी। आप तीनों का मैं एक बार फिर से स्वागत करती हूँ और हम सब तैयार हैं आपकी कविताओं का रसपान करने के लिए। तो सबसे पहले मैं मुड़ती हूँ उन्हीं के एक शेर के साथ प्रज्ञा विकास की तरफ कि अपनी तन्हाई का एहसास कहाँ करती हूँ, अपनी तन्हाई का एहसास कहाँ करती हूँ, तू मेरे साथ है दिन रात गुमा करती हूँ, रोज़ सुलगा के मैं लोबान तेरी यादों का अपनी तन्हाई के कमरे में धुआं करती हूँ। तो आइए चलिए प्रज्ञा जी की तन्हाई में थोड़ा हम प्रवेश करते हैं और उनसे सुनते हैं कुछ गज़लें। प्रज्ञा विकास।
बहुत बहुत शुक्रिया अर्चना जी। एक मुकम्मल गज़ल हाजिर करती हूँ, उसके पहले चार मिसरे यूँ कि एक तीर बन के छूट गए थे कमा से हम, एक तीर, एक तीर बन के छूट गए थे कमा से हम, लौटे नहीं हैं आज तलक आसमां से हम।
वाह।
अब इश्क हो भी जाए तो इनकार है हमें, अब इश्क हो भी जाए, अब इश्क हो भी जाए तो इनकार है हमें, गुजरे हैं कितनी बार इसे इम्तिहान से हम, गुजरे हैं कितनी बार इसे इम्तिहान से हम।
हम्म। वाह। वाह।
गज़ल का मतला समाअत करें, मतला यूँ कि बातों बातों में ये आज क्या कह दिया, बातों बातों में, बातों बातों में ये आज क्या कह दिया, आपने तो हमें बेवफा कह दिया, आपने तो हमें बेवफा कह दिया।
वाह।
बहुत बहुत शुक्रिया अर्चना जी। मतला देखें, शेर देखें कि देखता रह गया जिसने देखा हमें, देखता रह गया, देखता रह गया जिसने देखा हमें, जिसने सोचा हमें सरफिरा कह दिया, जिसने सोचा हमें सरफिरा कह दिया।
वाह।
बातों बातों में ये आज क्या कह दिया, आपने तो हमें बेवफा कह दिया। और ये शेर बतौर ख़ास शेरियों की, हम बहक से गए आपको देखकर, हम बहक से गए, हम बहक से गए, हम बहक से गए आपको देखकर, हमको कहना था क्या, हमने क्या कह दिया, हमको कहना था क्या।
वाह। हमने क्या कह दिया, वाह।
बहुत शुक्रिया। हमको कहना था क्या, हमने क्या कह दिया, बातों बातों में ये आज क्या कह दिया, आपने तो हमें बेवफा कह दिया।
क्या बात है, वाह।
और ये शेर की, वो भी पत्थर से निकला हुआ बुत ही था, वो भी वो भी पत्थर से निकला हुआ हुआ बुत ही था। एक अकीदत ने उसको खुदा कह दिया, एक अकीदत ने उसको, बहुत शुक्रिया।
वाह, खुदा कह दिया, वाह,
वो भी पत्थर से निकला हुआ बुत ही था, एक अकीदत ने उसको खुदा कह दिया। बातों बातों में ये आज क्या कह दिया। और ये शेर देखें कि हम बहक से गए, हम भी अपने ख़यालों में खोए रहे, हम भी अपने ख़यालों में खोए रहे, हम भी अपने ख़यालों में खोए रहे, हमको दुनिया ने भी गुमशुदा कह दिया, हमको दुनिया ने भी गुमशुदा कह दिया।
खैर, क्या बात है, वाह
और शेर आखिर यूं कि बातों बातों में ये आज क्या कह दिया, हम बहक से गए आपको देखकर, हमको कहना था क्या और क्या कह दिया। अपनी फितरत नहीं पीठ पीछे कहें, अपनी फितरत नहीं पीठ पीछे कहें, सामने जो भी जैसा लगा कह दिया, सामने जो भी जैसा लगा कह दिया।
कह दिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह, क्या बात।
वाह, क्या बात है प्रज्ञा, बहुत खूब। और अब हम आगे बढ़ते हैं हमारी कवित्री अलका अग्रवाल सिकतिया की तरफ, और वो कहती हैं कि द्रौपदी अब नहीं आएगा कोई कृष्ण, द्रौपदी अब नहीं आएगा कोई कृष्ण, तुम्हें ही उठाने होंगे शस्त्र। तो आइए सुनते हैं अलका अग्रवाल सिकतिया को।
धन्यवाद। इसका शीर्षक है खिड़की एक नई सी।
स्वागत है।
कहता है वो, कहता है वो ये तय करूँगा मैं कि कितनी हवा ले सकती हो तुम, कब, कौन सी और कितनी खोलनी है खिड़की बताऊँगा तुम्हें ये मैं।
अच्छा,
कितनी हवा समो सकती हो अपने फेफड़ों में तुम, कितनी ऑक्सीजन ले सकती हो तुम, निर्धारित करूँगा ये मैं। कितनी प्राणवायु मिलेगी तुम्हें, निर्णय होगा ये मेरा।
हम्म।
ये क्या, ये क्या मेरा ध्यान ज़रा सा बटा नहीं कि तुमने हिमाकत कर ली खिड़की खोलने की, बिना मेरी इजाज़त, बिना मेरी इजाज़त प्राणवायु भीतर समोने की। किस भाषा में समझोगी तुम कि घर है ये मेरा, हाँ मेरा, और जानता हूँ कि बहुत हवादार भी है, जानता हूँ कि बहुत हवादार भी है, लेकिन हवा तुम्हें यहाँ उतनी ही मिलेगी जितनी मैं दूंगा तुम्हें, क्योंकि सब कुछ मेरा ही तो है, और मेरा मैं, मेरा मैं तुम्हें जितना देगा बस उतना ही होगा तुम्हारा प्राप्य।
हम्म, वाह। वाह,
क्या करूं, क्या करूं, तुम्हें कुछ खुशियां देने को दिल होता ही नहीं। आखिर कैसे लोग, कैसे लोग तुम्हें मुझसे श्रेष्ठ कह सकते हैं? तुम्हारा अस्तित्व मुझसे पहले, तुम्हारा वजूद मुझसे बड़ा, नहीं, गलत फहमी है ये लोगों की और तुम्हारी भी।
गलत फहमी है लोगों की और तुम्हारी भी, तुम्हें मैं खंड खंड कर दूंगा, कभी पूरी खिड़की खोलने ही नहीं दूंगा। तुम खुद को मुझसे बड़ा बना ही ना सको, इसलिए प्राण वायु भी तुम्हें मैं किश्तों में ही दूंगा।
वाह वाह।
ये क्या रो रही हो? रो लो, आंसू बहाना ही तो है नियति तुम्हारी, और जान लो, जान लो कि नहीं पिघलाते तुम्हारे आंसू मेरे भीतर कुछ भी।
आहा।
मैं मैं छीन लूँगा वो प, हर पल, वो हर मौका जो मुस्कान तुम्हारे होठों पर सजा सकता है, वजूद को तुम्हारे मुझसे बड़ा बना सकता है।
अच्छा, वाह।
वजूद को तुम्हारे मुझसे बड़ा बना सकता है। अब देख रही हो बड़ी हसरत से बच्चों की ओर, पर क्या है ना, क्या है ना कि मेरे पितृत्व ने इन्हें भी सम्मोहित कर दिया है, इसलिए तुम्हें हवा देने वाली हर खिड़की को इन्होंने भी बंद कर दिया है। उसकी सांसें घुट रही थी, आखिर कैसे वो जी रही थी।
हम्म।
कहा उसने, आंसू बहाना ही है नियति मेरा। नहीं, हरगिज नहीं, नहीं नियति ये मेरी, नहीं बनूंगी याचक अब मैं कभी। जैसे ही सोचा उसने, जैसे ही सोचा उसने कि नहीं बनूंगी याचक अब मैं कभी, अचानक बंद खिड़की दरवाजे खुल गए, एक रोशनी सी रिसी, उस रोशनी में उसे कलम और डायरी दिखी।
आहा।
जैसे ही कलम उसने हाथ में उठाई, कुछ ताजी हवा भीतर उसके समाई।
वाह।
खोला उसने वरक नया, कलम से लिखा हर्फ नया, बनने लगे मन के उद्गार अब गीत, कहानी, नज्म, कविता और न जाने क्या क्या।
वाह।
बनने लगे मन के उद्गार, गीत, नज्म, कहानी, कविता और न जाने क्या क्या। लिखा उसने, लिखा उसने, मैं लेना चाहती हूँ सांस खुली हवा में, लेना चाहती हूँ मैं सांस खुली हवा में, मुक्त होना चाहती हूँ भीतर के घुटन से, लेना चाहती हूँ अपने हिस्से की प्राणवायु अब मैं खुद ही। अचानक, अचानक खुल गए खिड़कियाँ दरवाजे तमाम, नहीं घुट रही सांसें अब उसकी, नहीं घुट रही सांसें अब उसकी, मुस्कान में बदल गई सिसकी।
बढ़िया।
जितने शब्द उतर रहे हैं बरकों पर, प्राणवायु भीतर उतनी भर रही है उसके। लिखते लिखते अब वो गम के नहीं, खुशी के तराने गुनगुना रही है। झुटला किसी का दम अब वो मुस्कुरा रही है, खुद ऑक्सीजन ले पा रही है, जीवन के गीत गा रही है, लिखती जा रही है। ताज़ी हवा से मुस्कान उसके पूरे वजूद को सजा रही है, उसके पूरे वजूद को महका
वाह वाह,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
रही है, उसके पूरे
बहुत बढ़िया अलका,
वाह।
वजूद को महका रही है।
बहुत। तो ये थी अलका अग्रवाल सिकटिया, जिन्होंने नारी की अस्मिता पे इतनी अच्छी कविता सुनाई। और अब हम बढ़ते हैं अपने पड़ाव में हमारी अगली कवित्री रेखा बब्बल की तरफ, जो कहती हैं कि माँ, माँ तुम अपने आंसू पोंछोगी तभी तो मुझे बचाने की सोचोगी, तुम अपने आंसू पोंछोगी तभी तो मुझे बचाने की सोचोगी। हम बढ़ते हैं रेखा बब्बल की तरफ और सुनते हैं उनकी कविता।
शुक्रिया अर्चना जी। सीधी कविता पर आती हूँ। क्यों माँ, क्या बातें कर रहे थे पापा, चाचा और दादी?
क्यों माँ, क्या बातें कर रहे थे पापा, चाचा और दादी? क्या जन्म लेने से पहले ही कर रहे थे मुझे मार डालने की तैयारी?
वाह।
आहा, चौंको मत माँ, कल रात जब दीवार से कान लगाए तुम सुन रही थी उनकी बात, तब मैं भी तो थी तुम्हारे साथ, तब मैं भी तो थी तुम्हारे साथ। क्या जो वो चाहते हैं तुम हो जाने दोगी? क्या जो वो चाहते हैं तुम हो जाने दोगी? गोद में आने से पहले ही अपनी चकोर को खो जाने दोगी? ना, रोना मत माँ, रोना मत माँ, इन आंसुओं को पोंछोगी तभी तो मुझे बचा पाने की सोचोगी।
वाह।
इन आंसुओं को पोंछोगी तभी तो मुझे बचा पाने की सोचोगी। और फिर क्या हुआ? डबडबाई आंखों में तैर गई जीवन की मुस्कान। अब चाहे जो हो जाए, जान पर खेल कर भी बचाऊंगी अपनी चकोर की जान।
वाह,
वाह।
रिश्ते ही तो टूटेंगे, अपने ही तो छूटेंगे, पर तुझसे ज्यादा कौन होगा मेरा अपना? तू तो है मेरी ही सांसों से उपजी मेरा सुंदर सा सपना।
वाह।
तेरी खातिर तो सब कुछ सह लूंगी, तेरी खातिर तो सब कुछ सह लूंगी, जरूरत पड़ी तो उल्टी गंगा में भी बह लूंगी। लाडो मेरी, तू है मेरे अस्तित्व का अंश। लाडो मेरी, तू है मेरे अस्तित्व का अंश। वादा है तुझसे, अब छू भी ना पाएगा तुझे इस समाज का कोई कंस। जिससे भिड़ना पड़ा भिड़ जाऊंगी, जिससे भिड़ना पड़ा भिड़ जाऊंगी, पर अब के होने नहीं दूंगी अपनी कोख का विध्वंस।
वाह। वाह।
लेकर चलूंगी तुझे उस ओर, लेकर चलूंगी तुझे उस ओर, जहां होती हो स्वच्छंद किलकारी की एक नई भोर।
नहीं, वाह।
जहां होती हो स्वच्छंद किलकारी की एक नई भोर। तू देखना तेरी माँ की ये पहल लाखों माओं को पकड़ाएगी हिम्मत की एक अटूट डोर। फिर किसी कोख में जन्म लेने से पहले मरने ना पाएगी अब कोई चकोर।
अर्चना दी हमारे लिए एक रचना सुनाएं और हम उसका रसपान करें। अर्चना दी, स्वागत है आपका।
ज़रूर रेखा, आ, एक छोटी सी मुक्त छंद कविता पेश करूंगी और ये उन दंपतियों को, वृद्ध दंपतियों को समर्पित है जिनके बच्चे किन्हीं कारणवश बाहर रहते हैं, देश में या विदेश में, कि विदेश में बसे वृद्ध दंपति के विदेश में बसे इकलौते बेटे ने फ़ोन पर कहा,
आहा।
वृद्ध दंपति के विदेश में बसे इकलौते बेटे ने फ़ोन पर कहा, तुम्हारे पास आ रहा हूँ कुछ दिनों के लिए बच्चों को इंडिया घुमाने। तुम्हारे पास आ रहा हूँ कुछ दिनों के लिए बच्चों को इंडिया घुमाने, बताओ तो तुम्हारे लिए क्या ले आऊँ, बताओ तो तुम्हारे लिए क्या ले आऊँ, यहाँ सब कुछ मिलता है, एक से बढ़कर एक बढ़िया और उम्दा चीज़ें, बस नाम बताओ, बस नाम बताओ, तुम्हारी बहू पूछ रही है। तो माँ ने भरभराई आवाज़ में जवाब दिया, तो माँ ने भरभराई आवाज़ में जवाब दिया, हाँ बेटा ले आओ अगर हो सके तो, हाँ बेटा ले आओ अगर हो सके तो, थोड़ा सा हौसला जीने के लिए, थोड़ा सा हौसला जीने के लिए, इन आँखों के लिए कोई ख्वाब, कोई अर्थ इन सांसों के चलने का,
आहा।
वाह, बहुत खूब।
ले आओ अपने पिता के सूने होठों के लिए मुस्कुराहट, लाकर बिखेर दो इस घर के कोने कोने में हमारे प्रश्नों के उत्तर, लाकर बिखेर दो इस घर के कोने कोने में हमारे प्रश्नों के उत्तर, इन बूढ़े हाथों को थामने की एक, सिर्फ एक उंगली, और हो सके तो ले आना अपनों की कुछ आहटें, और हो सके तो ले आना अपनों की कुछ आहटें, जो चीर दें हमारे चारों तरफ फैले सन्नाटे को।
क्या बात, क्या बात,
बताओ बेटा तुम ये सब ले आओगे ना,
बहुत
क्या बात है, क्या बात।
बताओ बेटा तुम ये सब ले आओगे ना। कि गुनगुनी शामों को मुट्ठी में दबाए, गुनगुनी शामों को मुट्ठी में दबाए, फिर उन्हीं यादों के पंछी लौट आए। और हम लौटते हैं प्रज्ञा विकास की तरफ और एक मुख्तसर सी रचना सुनाने की इल्तजा करते हैं प्रज्ञा।
बहुत बहुत शुक्रिया अर्चना जी। देखिए एक और गज़ल का मतला, चंद अशार।
हम्म।
मतला यूं कि हाँ ये लाजिम तो नहीं फिर से वही बात करो, हाँ ये लाजिम तो नहीं, हाँ ये लाजिम तो नहीं फिर से वही बात करो, एक नए रंग में ढल जाओ नई बात करो, एक नए रंग में ढल जाओ नई बात करो।
हम्म। वाह।
और शेर देखें कि मुझको दुनिया की किसी बात में दिलचस्पी नहीं, मुझको मुझको दुनिया की दुनिया की दुनिया की किसी किसी बात में दिलचस्पी नहीं, तुमको करनी है अगर मुझसे मेरी बात करो, तुमको करनी है अगर मुझसे मेरी बात करो।
मेरी बात करो, वाह।
हाँ ये लाजिम तो नहीं फिर से वही बात करो, एक नए रंग में ढल जाओ नई बात करो। और ये शेर बतौर ख़ास, क्या ज़रूरी है कि हर वक्त सुनूं मैं तुमको, क्या ज़रूरी है, क्या ज़रूरी है कि हर वक्त सुनूं मैं तुमको, क्या ज़रूरी है कि हर वक्त तुम ही बात करो, क्या ज़रूरी है कि हर वक्त तुम ही बात करो।
वाह
और ये शेर देखें कि बात एक बार जो टल जाए तो टल जाती है, बात एक बार, बात एक बार जो टल जाए तो टल जाती है, बात को टालो नहीं मुझसे अभी बात करो,
टल जाते।
वाह वाह,
बात को टालो नहीं, शुक्रिया, बात को टालो नहीं, बात को टालो नहीं, मुझसे अभी बात करो। हाँ, ये लाजिम तो नहीं फिर से वही बात करो। और ये शेर के खुद कलामी का अलग लुत्फ हुआ करता है, खुद कलामी का अलग लुत्फ हुआ करता है, वक्त मिल जाए तो, वक्त मिल जाए तो खुद से भी कभी बात करो, वक्त मिल जाए तो
हम्म, क्या बात है,
क्या बात है।
खुद से भी कभी बात करो। और ये शेर फिर बतौर ख़ास के इस तरह बात घुमाने से कुछ नहीं होगा, इस तरह बात, इस तरह बात घुमाने से कुछ नहीं होगा, बात मतलब की करो और खरी बात करो, बात मतलब की करो और खरी बात करो।
वाह, बहुत बहुत खूब प्रज्ञा। प्रज्ञा ने हमें फिर एक बहुत अच्छी गज़ल सुनाई और हम अपने सफ़र में आगे बढ़ते हैं अलका की तरफ और अलका से कहेंगे कि अलका अग्रवाल एक बहुत छोटी सी रचना।
मांगू वहाँ रहता है, मांगू वहाँ रहता है जहाँ पंचतत्व में बना शरीर राख में बदल जाता है।
हम्म
सजीव शरीर निर्जीव होने पर जला दिया जाता है, धुआं धुआं हो राख में बदल जाता है, है से था बन जाता है, वर्तमान से अतीत बन जाता है। सबको मौत से डर लगता है, सबको मौत से डर लगता है, लेकिन मांगू को नहीं, क्योंकि शमशान ही तो उसकी जन्मभूमि है, शमशान ही तो उसकी कर्मभूमि है, ये शमशान ही तो है उसका रोटी कपड़ा और मकान। उसके परिवार के जीने का जरिया है ये शमशान। जितनी लकड़ियाँ वो लाएगा, किसी से पचास तो किसी से सौ वो पाएगा। जितनी लकड़ियाँ वो लाएगा, किसी से पचास तो किसी से सौ वो पा सौ वो पाएगा। कैसी त्रासदी है ना, कैसी विडंबना है ये, कैसी त्रासदी है, कैसी विडंबना भी है। खुद पर शर्म भी मांगू को आती है, पर जीवन के कड़वे सच के नीचे दब हो जाती है।
हम्म
रोज सुबह उठते ही, रोज सुबह उठते ही ईश्वर से करता है वो कामना, आज मुर्दे ज़्यादा भेजना, भूख से ना बिलखें बच्चे उसके, भूख से ना बल बिलखें बच्चे उसके, जिंदा रहने के लिए मुर्दों की करता है वो कामना।
हम्म।
क्या बात है,
वाह वाह,
क, कभी कोई जो ज़्यादा दे जाता है तो वो मिठाई भी लाकर अपने बच्चों के चेहरे पर खुशी सजा पाता है। वाह क्या त्रासदी है जीवन की, मांगू का परिवार भूखा मर जाएगा, मांगू का परिवार भूखा मर जाएगा अगर कोई मुर्दा जलने नहीं आएगा। सब कहते हैं, सब कहते हैं मौत तो रुलाती है, लेकिन नहीं, यहाँ तो तू ज़िंदगी दे जाती है, यहाँ तो तू ज़िंदगी दे जाती है, मांगू के परिवार को ज़िंदगी दे जाती है। अगर कोई मुर्दा जलने नहीं आएगा तो मांगू का परिवार भूखा मर जाएगा।
बढ़िया,
क्या बात है अलका।
वाह।
रेखा जी, आप एक अपनी कोई छोटी सी रचना।
ज़रूर अर्चना दी, सीधी रचना पे आती हूँ कि उसने कहा मैं जाती हूँ, मैंने कहा ठहर ना, मैं भी तेरे साथ आती हूँ।
हम्म। हम्म।
उसने कहा मैं जाती हूँ, मैंने कहा ठहर ना, मैं भी तेरे साथ आती हूँ, तेरे बिना तो कहाँ जी पाऊँगी, इसलिए जहाँ तू जाएगी मैं भी तेरे साथ आऊँगी।
हम्म।
भूल गई जीवन भर साथ निभाने का इरादा था, छोड़कर जाऊंगी नहीं ऐसा ही कुछ तो तेरा वादा था। तेरे बिना तो रिश्ते नाते सब हो जाएंगे बेजान, जाना ही है तो साथ लेकर जाना मेरी भी जान।
वाह,
वो जहाँ थी वहीं अटक गई, वो जहाँ थी वहीं अटक गई, मेरी तरफ मुड़ी तो लोगों ने कहा लो ये तो फिर से रास्ता भटक गई। दौड़ कर आई और मुझसे आकर लिपट गई, ये बात न जाने कितनों की आंखों में खटक गई। कौन है वो बताती हूँ, ठहरिए जरा, उसे लेकर आपके पास भी आती हूँ।
वाह।
नहीं समझे? उदास होठों को हंसाने को जो हरदम मचलती है, उदास होठों को हंसाने को जो हरदम मचलती है, मुस्करा कर देख भर लो कि बाहें फैलाए मिलती है, सुकून की बारिश में भिगो चांदनी सी खिलती है, वो कोई और नहीं मन की खुशी है जनाब, गर खुशियां बांटो ना तो उम्र भर साथ चलती है।
बहुत बढ़िया। प्रज्ञा विकास, अलका अग्रवाल और रेखा, आज आपने बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं सुनाई और हमारे दर्शकों को बहुत आनंदित किया कि गुनगुनी शामों को मुट्ठी में दबाए, क्योंकि आज ऐसा ही लग रहा है कि फिर वही बीते हुए पल जब हम सब मिलकर कभी काव्य गोष्ठी करते हैं वो लौट आए कि गुनगुनी शामों को मुट्ठी में दबाए, फिर उन्हीं यादों के पंछी लौट आए, और जोड़ता है एक एक कर फिर जतन से, जोड़ता है एक एक कर फिर जतन से, काट कर जो पर शिकारी ने उड़ाए,
लौट आए।
क्या बात है,
और कह दिया नादान लहरों ने उन्हीं को, कह दिया नादान लहरों ने उन्हीं को, वो जो तूफानों से कश्ती लेके आए।
वाह।
वाह।
कह दिया नादान लहरों ने उन्हीं को, वो जो तूफानों से कश्ती लेके आए। और इस शेर पे तवज्जो चाहूँगी कि भर रहा है दोस्ती का दम वो अब तक, भर रहा है दोस्ती का दम वो अब तक, कल मेरे खत फाड़ कर जिसने जलाए।
वाह।
भर रहा है दोस्ती का दम वो अब तक, कल मेरे खत फाड़ कर जिसने जलाए। और जब कभी भी हसरतों ने सर उठाया, जब कभी भी हसरतों ने सर उठाया, मुझको तुम पूछो ना कितना याद आए।
कितना याद,
वाह।
गुनगुनी शामों को मुट्ठी में दबाए, फिर उन्हीं यादों के पंछी लौट आए।
वाह।
बहुत खूब।
और इसी के साथ मैं अपनी साथी कवित्रियों को बहुत बहुत शुभकामना देती हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
किसी उस्ताद ने कहा है कि फ़िक्र मोमिन की ज़ुबा दाग की गालिब का बयां, फ़िक्र मोमिन की ज़ुबा दाग की गालिब का बयां, मीर का रंग सुखन हो तो गज़ल होती है। और सिर्फ अल्फाज ही पैदा नहीं करते मानी, जज्बाए खिदमत फ़न हो तो गज़ल होती है।
तो गज़ल होती है।
और मुझे पूरा विश्वास है कि आज हमारे पास जज्बा भी था, फ़न भी था और पूरी की पूरी मुकम्मल गज़ल आप लोगों को सुनने को मिली। मैं आप सभी का एक बार फिर से आभार व्यक्त करती हूँ। नमस्कार।